जैय स्री बालाई दर्सकों में आचारे 17 बालाजी महाराजी कृपा आप पर सदय बनी रहें 14 अक्टूबर 2023 को सूर्य ग्रहन लगेगा और इसी दिन सर्वपित्र मवश्या रहेगी सर्वपित्र मवश्या के साथ ही सोला दिनों तक चलने वाली स्राध पक्ष की समाप्ती भी हो जाती है हाला कि यह ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा जिस कारण स्राध कर्म और मवश्या से जुड़ी सारी धार्मिक गत्विदियां पर रोक नहीं होगी पंचांग के अनुसार 14 अक्टूबर 2023 को सूर ग्रहन अश्वनी महा की हमवश्या तिथी पर कन्या राशी और चित्रा नक्षतर में लगेगा ग्रहन 14 अक्टूबर को रात 8 बज कर 34 मिनट से आरंब होगा और मधरात्री 2 बज कर 25 मिनट पर समाप्त हो जाएगा इस बात को मैं दोबारा दोहराना चाहता हूँ कि सूर ग्रहन जो है वो भारत में मान नहीं है क्योंकि सूर ग्रहन रात्री में है इसलिए उसकी मानता भारत में नहीं होगी सूर ग्रहन के पस्चात आप पीपल में जल दें और जल में काले तिल जरूर मिलाएं गरीबों को यथा शक्ती दान दक्षना दे सकते हैं हिर्दय इस्तरोत का पाठ करें सूर ग्रहन के बाद उडद के पकोड़े सर्सों के तेल में बना कर पुत्तों और कववों को खिलाएं